इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं chapter current electricity. Current electricity पढ़ने से पहले हम देखते हैं कि मटेरियल मेजरली तीन टाइप में क्लासिफाई किए जाते हैं, कंडक्टर, इंसुलेटर और सेमीकंडक्टर। कंडक्टर में क्या होता है कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होते हैं, अवेलेबल होते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन्स। फ्री इलेक्ट्रॉन्स का क्या मीनिंग है कि अ-, अगर कंडक्टर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट किया जाए, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट किया जाए तो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं तो ये इलेक्ट्रिसिटी या करंट या इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, इसीलिए इनको कंडक्टर कहा जाता है। It means electric current can flow through the conductor. But insulator में इलेक्ट्रॉन्स आर टाइटली बाउंड होते हैं, टाइटली बाउंड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। Okay, so electrons do not flow even potential difference is applied. यानी कि आप पोटेंशियल डिफरेंस भी अप्लाई करेंगे तो भी इलेक्ट्रॉन इतने टाइटली बाउंड होते हैं, under the influence of electric field और potential difference they do not move. Okay, and third type होता है semiconductor. By nature they are like insulator, by nature they are like insulator but at high temperature, but at high temperature, but at high temperature they conduct, conduct electricity. Okay, so जैसे टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसमें कुछ इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाते हैं और वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर पाते हैं। इसको हम डिटेल में अमंग द लास्ट चैप्टर्स हम पढ़ेंगे। इसके बाद हम डिफाइन करते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट को हम कैसे डिफाइन करते हैं, how the electric current is defined. Electric current को हम डिफाइन करते हैं, अज्यूम कर लो कि this is a conducting wire. Okay, so this is defined as, electric current को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं, this is defined as number of या total charge, total charge passing through a particular area, यानी कि एक एरिया आपने कंसीडर कर लिया, this area, so the total charge passing through this cross section area per unit time, per unit time. तो ये आपका एवरेज करंट देगा। ये क्या देगा कि भाई आपका सपोज करो लाइक चार्ज की, चार्ज की यूनिट है आपकी कूलम, कूलम हमने बात किया, चार्ज की यूनिट कूलम है तो करंट क्या हो गया, coulomb per second. Okay, let से 10 कूलम चार्ज यहाँ से क्रॉस करता है इन 2 सेकेंड, तो आपका एवरेज करंट कितना आ जाएगा, 10 कूलम ओवर 2 सेकेंड। ओके, तो ये आ जाएगा 5 कूलम पर सेकेंड। इस तरह से यानी कि total charge crossing this, passing through this cross section area per unit time, this will give you the average current, okay, over an area. Okay, अच्छा, ये आपको अगर किसी इंस्टेंट पर निकाला जाए तो हम क्या करते हैं कि D Q by D T को हम delta Q by delta T को हम कह देते हैं कि delta Q by delta T and limit T tends to zero. T tends to zero का मतलब है कि आप टाइम बहुत छोटा ले लेते हैं, बहुत छोटा लेंगे तो ये current, average current instantaneous current में चेंज हो जाएगा। So at any instant the current is given by the rate of charge flow per unit time, the rate of charge flow through an cross section area. dQ by dt क्या हो जाएगा, charge flow rate. Okay, current की एसआई यूनिट होती है एम्पियर, जिसको हम कूलम पर सेकंड को एम्पियर से बोलते हैं, और इसका सिंबल कैपिटल ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ampere. Okay, N but current क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है। करंट में आप देखें कि करंट के पास, अगर करंट की हम बात करें, करंट में मैग्नीट्यूड भी होता है और करंट किस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है डायरेक्शन भी होती है। बट करंट के पास क्या नहीं होता, यानी कि it qualifies to be a vector but it do not, do not obey vector algebra. Vector algebra को ये ओबे नहीं कर-, करता। सो, इसलिए ये थर्ड कंडीशन फुलफिल नहीं होती है। That's why the current is not a vector, so it is considered as a scalar quantity. Okay, so ये वेक्टर अलजेब्रा को ओबे नहीं करता है, तो ये स्केलर क्वांटिटी होती है। करंट से ही हम एक और क्वांटिटी निकालते हैं जिसको हम करंट डेंसिटी बोलते हैं। करंट डेंसिटी को जे से रिप्रेजेंट करते हैं and which is the vector quantity, vector quantity. Okay, J कैसे डिफाइन होता है? J is defined as, J is defined as current per unit area, current passing through per unit area. यानी कि सप-, सपोज करो ये आपने एरिया ले लिया, तो यहाँ से total current I current pass हो रहा है। तो हम टोटल करंट I को एरिया से डिवाइड कर दें तो आपको क्या आ जाएगा, जे, यानी कि इसको बोलेंगे current density. Okay, current density. अब सपोज करो आपने एरिया परपेंडिकुलर नहीं लिया, आपने एरिया क्या किया, आपने कुछ, कुछ थीटा एंगल पर, यानी कि ये करंट का डायरेक्शन है, करंट के डायरेक्शन से थीटा एंगल पर आपने एरिया कंसीडर कर लिया और इस एरिया को आपने लिख दिया delta S. So you need to find, you need to find the current density through this cross section area. तो देखो आप क्या करेंगे, आपने इसके थ्रू चाहिए, ठीक है, इसके थ्रू कितना करंट जा रहा होगा, तो आप क्या करेंगे, इसका एक कंपोनेंट लेंगे, ये डेल्टा एस है तो इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेंगे। एक्चुअली जितना, जितना करंट इसके थ्रू जा रहा होगा परपेंडिकुलर कंपोनेंट के थ्रू, यही ये स्लांट एरिया के थ्रू जा रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एरिया, इफेक्टिव एरिया जिसके थ्रू जा रहा होगा क्रॉस सेक्शन, वो कितना आएगा, delta S into cos theta. Theta क्या होगा, ये करंट का डायरेक्शन है, और ये आपको मैंने बताया था कि अगर प्लेन एरिया होता है तो उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एरिया वेक्टर होता है। Area vector is making angle theta with the direction of current. तो हमारा करंट डेंसिटी जो आएगा वो आएगा total current divide by area into cos theta, यानी कि प्रोजेक्शन ऑफ एरिया या perpendicular component of the area which is perpendicular to the direction of flow of current. तो आपका करंट डेंसिटी क्या आ जाएगा, total current divide by the perpendicular component of the area, ठीक है। अगर आप ये डेल्टा एस कॉस थीटा को क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो you will get this J into delta S cos theta will be equals to delta I. अब जे एक वेक्टर क्वांटिटी है, एरिया भी एक वेक्टर क्वांटिटी हो सकता है, तो J delta S cos theta को हम वेक्टर के डॉट प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख सकते हैं। J dot delta S can be written as delta I, यानी कि करंट को आप कैसे लिख सकते हो, I can be written as J dot, और इसका इंटीग्रल फॉर्म ऐसे होता है, D I can be written as J dot D S vector integral. आपको टोटल करंट निकालना है, you need to find the integral of this term, elemental area. अब जे एक ऐसा है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये हमने याद रखा। Now we will see the current in a conductor. एक कंडक्टर के अंदर करंट कैसे फ्लो होता है। Then will see the drift velocity, drift velocity और ड्रिफ्ट स्पीड। उसके बाद उसी से हम डिड्यूस करेंगे ओम्स लॉ।
तो पहले देखिए, ये आपके पास this is a piece of conductor, यहाँ पर कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन्स का क्या होता है, रैंडम मोशन होता होता है, random motion, electrons random motion कर रहे होते हैं, ये रैंडम मोशन होता है इलेक्ट्रॉन्स का। सो, ये जो सॉलिड लाइन मैंने बनाई है, it is the random motion of electrons in a neutral condition. यानी न्यूट्रल कंडीशन का क्या मतलब है कि आपने कोई भी बैटरी या पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट नहीं किया। तो आप देखेंगे कि आपने एक बैटरी वी वोल्ट की अटैच कर दी, तो यहाँ पर ये पॉजिटिव टर्मिनल आएगा, ये नेगेटिव टर्मिनल आएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड का direction from right to left, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा, तो आप देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे। तो ये इलेक्ट्रॉन जब मोशन कर रहा होता है तो ये ऐसे मोशन करेगा, कोलिजन होगा, डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, कोलिजन होगा, डायरेक्शन चेंज हो जाएगी, तो ये कोलाइड करते हुए मोशन कर रहा होता है, ठीक है। लेकिन अगर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया तो यहाँ पर क्या होगा कि इस दो कोलिजन के बीच में एक ड्रिफ्ट आ जाएगा उसका, फिर यहाँ से यहाँ कोलाइड करेगा तो इसके बीच में भी एक ड्रिफ्ट इसको फील होगा। तो एक्चुअली उसकी ट्रेजेक्टरी कुछ ये डॉटेड लाइन में चली जाएगी, वो हर कोलिजन के बाद थोड़ा-थोड़ा राइट में शिफ्ट होता जाएगा। तो एक्चुअली अगर उसका पोजीशन टोटल कोलिजन के बाद बी होता और अगर आप उसमें बैटरी अप्लाई कर देते हो, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर देते हैं, तो उसका जो मोमेंट है वो बी डैश पर उसकी पोजीशन होगी। तो एक्चुअली बी बी डैश की लेंथ उसने एक्स्ट्रा ट्रेवल करी due to the influence of electric field. तो इसी को हम ड्रिफ्ट velocity, एक्चुअली में ये velocity नहीं होती है, it is the speed, क्योंकि रैंडम मोशन में हम इस डायरेक्शन में इसकी velocity तो ये है, बट हम देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में कितना मूवमेंट देख रहे हैं। So we are looking into the shift in the direction of opposite to the electric field, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में कितना इसमें ड्रिफ्ट आ रहा है, नेचुरल ट्रेजेक्टरी से इसका कितना ड्रिफ्ट हो रहा है under the influence of electric field. तो ये कह सकते हैं हम एल डिस्टेंस का इसका ड्रिफ्ट हुआ। तो हम डिफाइन कर सकते हैं drift velocity, it is the average, is the length upon total time, यानी कि this is the collision time, यानी कि टोटल ये कोलाइड करके एक एवरेज कोलिजन टाइम आ जाता है, बी पर पहुँचने का टाइम इसका टाउ है, let's say assume कर लो, ओके।
सो ये हर कोलिजन के बाद एक ड्रिफ्ट होगा। तो हमने एक एवरेज विजुलाइज करने के लिए ये लिया है, अदरवाइज इसके दो कोलिजन के बीच में ही एक ड्रिफ्ट होगा, उसी से हम इसको वीडी कैलकुलेट करते हैं। तो वीडी को हम बोल सकते हैं L by tau, where tau is the average time between successive collision. अब हम बोल सकते हैं कि ये एल डिस्टेंस कितना होगा, एल डिस्टेंस कितना होगा, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या होगा, एक फोर्स होगा, फोर्स की वजह से एक एक्सेलरेशन आएगा, और एक्सेलरेशन को हम लिख सकते हैं E into electric field force upon mass, ये हमारा एक्सेलरेशन होगा। तो L can be written as, L can be written as half A T square, और टी की वैल्यू क्या होगी, one by two A, T की वैल्यू होगी टाउ, यानी कि ए से बी पर पहुँचने का जो टाइम था वो टाउ था। Okay, so L will be half of A into tau square, ये हो जाएगा। अब आप एक्सेलरेशन को E into electric field by M से रिप्लेस कर सकते हैं, ये एक्सेलरेशन होगा हाफ टाइम। अब आप ड्रिफ्ट velocity निकालने के लिए आप बेसिक फॉर्मूले पर जाएँगे, that is L by tau. L आपको गिवन है, टाउ से इसको डिवाइड कर देंगे, you will divide tau, tau tau cancel हो जाएगा तो ये टर्म बचेगा आपके पास। टर्म होगा E into electric field by M into tau, this is L by tau and which is the drift velocity. तो ड्रिफ्ट velocity में हमें याद करने वाली कौन सी चीज है, drift velocity is proportional to electric field applied, drift velocity is proportional to tau. Tau क्या होता है कि average time between successive collision, यानी कि लेट से n number of collision करता है पर पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, so number of collision into time interval, उससे अगर हम डिवाइड कर दें तो हमें क्या मिलता है, यानी कि टाउ की अगर बात करें तो कुछ सपोज करो m number of collision है, m collisions है या n collisions बोल सकते हो आप, n collisions करता है और कुछ पर्टिकुलर डेल्टा टी टाइम में करता है, तो ये क्या हो जाएगा, ये एवरेज आ जाएगा number of collisions per unit time. Okay, तो ये आ जाएगा। लेकिन हमने टाउ क्या निकालना है कि n, n collisions में, सॉरी n collisions में टोटल टाइम dt लगा, तो टाउ हम इनफैक्ट इसका रेसिप्रोकल होगा delta t by n, total time upon number of collision, तो एवरेज टाइम आ जाएगा, इससे एवरेज आउट टाइम हो जाएगा कि दो कोलिजन्स के बीच में कितना टाइम है, तो ये होगा delta t by n, in fact n by delta t नहीं होगा, डेल्टा टी बाई एन होगा। तो यहाँ पर हमें नोट करने वाली यह बात है कि ड्रिफ्ट velocity हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड पर डिपेंड करेगी, जितना ज्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करेंगे उतनी ज्यादा ड्रिफ्ट velocity होगी। दूसरी बात, ड्रिफ्ट velocity किस पर डिपेंड करेगी, टाउ पर डिपेंड करेगी। एवरेज कोलिजन टाइम या एवरेज, अ, Time between successive collision. तो हम ड्रिफ्ट velocity को कुछ लिख सकते हैं, it is some k times E. Okay, तो अब हम ड्रिफ्ट velocity का रिलेशन करंट के साथ देखते हैं कि करंट के साथ हम कैसे ड्रिफ्ट velocity का रिलेशन निकाल सकते हैं। This is the relation between, relation between drift velocity and the current, and current. तो यहाँ पे आप देखिए, आपने एक पीस ऑफ वायर कंसीडर किया, पीस ऑफ कंडक्टर कंसीडर किया, जिसकी आपने लेंथ को अज्यूम कर लिया drift velocity into delta T, यानी कि चार्ज यहाँ से यहाँ डेल्टा टी टाइम में ट्रेवल कर जाता है, क्योंकि इसकी वे-, ड्रिफ्ट velocity कितनी है, वीडी। तो हम delta T time frame consider करते हैं। डेल्टा टी टाइम फ्रेम में एक चार्ज यहाँ एंटर करता है और यहाँ से एग्जिट कर जाता है। तो ये बहुत छोटा होगा, इसको थोड़ा सा एनलार्ज करके हमने बनाया हुआ है। So we are considering the length equals to, length equals to V D into delta T. Okay, तो हम यहाँ पर एन, एन एक टर्म है, N is the charge density. Charge density का क्या मतलब है? चार्ज डेंसिटी का है नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स। बच्चों फ्री इलेक्ट्रॉन्स की बात करेंगे, जो चार्ज मूवेबल हैं, free electrons per unit volume. एक गिवन कंडक्टर के वॉल्यूम में number of electrons per unit volume. अच्छा बच्चों, जितना अच्छा कंडक्टर होगा उतने number of free electrons per unit volume ज्यादा अवेलेबल होंगे। जितना अच्छी कंडक्टिविटी होगी उतना ही इसकी वैल्यू ज्यादा होगी, यानी कि इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा। ओके, तो हम चार्ज को बोल सकते हैं charge per unit volume into volume. अगर हम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दें हमें तो टोटल चार्ज आ जाएगा इसका, इस पीस ऑफ कंडक्टर का टोटल चार्ज आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, this is the charge density multiply by volume, और उसको ये आ गया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को इलेक्ट्रॉन के एक चार्ज से मल्टीप्लाई करेंगे, ई से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल चार्ज आ जाएगा। तो आपने देखिए ये वॉल्यूम कैसे लिखा है, this is the area of cross section, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा, ये एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, and this is the length, this is the length which is equals to V D into delta T. V D into delta T से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आपका वॉल्यूम हो गया, ये चार्ज डेंसिटी हो गया और ये चार्ज की वैल्यू हो गई। तो यहाँ पर आपको टोटल चार्ज मिल जाएगा इस पीस ऑफ कंडक्टर के अंदर। अब हमने करंट निकालना है, तो बच्चों एज you know current की वैल्यू होती है delta Q by delta T.
कि पर्टिकुलर टाइम में कितना चार्ज यहाँ से यहाँ पास किया। ओके, तो हम इस चार्ज की वैल्यू को डेल्टा टी से डिवाइड कर देंगे। तो you can see R H S में भी एक डेल्टा टी है, डेल्टा टी से डेल्टा टी कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास delta Q by delta T यानी कि एवरेज करंट की वैल्यू आ जाएगी charge density E into A into V D. V D is the drift speed. V D को आप ध्यान रखेंगे, this is the drift velocity. Drift velocity किस पे डिपेंड होती है बच्चों? ये देखो आप, एन किस पे डिपेंड हो रहा है? एन मटेरियल की प्रॉपर्टी है, मटेरियल की प्रॉपर्टी है। वीडी, वीडी किसके प्रोपोर्शनल आ रहा है? इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रोपोर्शनल आ रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पर चार्ज डेंसिटी भी निकाल सकते, सॉरी करंट निकाला है और करंट डेंसिटी भी निकाल सकते हैं। तो करंट डेंसिटी के लिए हम क्या करेंगे, आई को एरिया से, क्रॉस सेक्शन एरिया से डिवाइड कर देंगे कि इस क्रॉस सेक्शन एरिया के थ्रू कितना करंट जा रहा है। तो इसको अगर ए से डिवाइड करेंगे तो ए will cancel out, तो आपको मिल जाएगा charge density E into V D. तो ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा जाता है। तो जे यानी कि current density equals to N into E into V D, ये आप याद कर लेंगे। क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है करंट की वैल्यू वन एम्पियर दे रखा है, cross section area two M M square दे रखा है, number of electrons in one centimetre square, one centimetre cube is eight point, eight point five into ten to power twelve, यानी कि ये दे रखी है। तो हम यहाँ से करंट डेंसिटी निकाल सकते हैं। और क्वेश्चन में आपको क्या पूछा हुआ है, ड्रिफ्ट velocity. तो पहले एक रिलेशन लिखेंगे, रिलेशन हमें पता होना चाहिए आई का। I is N E A into V D, drift velocity. तो आप यहाँ से वी डी कैलकुलेट करेंगे, drift velocity will be I by A into N into E. तो इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, एन की वैल्यू। एन की वैल्यू जैसे आप एन की वैल्यू होती है number of free electrons in one per metre cube, तो आपके पास आ जाएगा eight point five into ten power twelve. ये वन सेंटीमीटर क्यूब दी हुई है तो आप इसको लिखेंगे, you can write one into ten to power minus two, ten to power minus two metre और उसका होल क्यूब। सेंटीमीटर को आप मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो you will get eight point five into ten to power twenty two divide by ten to power minus six per metre cube. So आपको ये चार्ज डेंसिटी आ जाएगी पर मीटर क्यूब, यानी कि एसआई यूनिट में आपने निकाल ली।
इसके बाद वीडी आप निकालेंगे। करंट की वैल्यू आपके पास वन एम्पियर है। एरिया कितना होगा? टू एम एम यानी कि टेन पावर माइनस थ्री इसका होल स्क्वायर करेंगे। इंटू एन एन की वैल्यू कितनी आएगी? 8.5 point five into ten power twenty two और ये डिनोमिनेटर वाला पार्ट आपका ऊपर चला जाएगा। एंड that would be आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ten power minus six metre cube okay into आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे 1.6 ई से टेन पावर माइनस नाइनटीन ये ई की वैल्यू हो गई, या हमने ई से डिवाइड कर दिया है। तो आपको ड्रिफ्ट velocity की, इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आप ड्रिफ्ट velocity की वैल्यू 0.036 mm पर सेकेंड ये वैल्यू आ जाएगी, इसको कैलकुलेट करेंगे और you will get this answer. Next topic is Ohm's law. Ohm's law, as we already know कि current density is defined as charge density into electric, यानी कि charge of one electron into drift velocity. तो हमने ड्रिफ्ट velocity के डेरिवेशन हम जब निकाले थे V D Y L by tau, L by tau was one by two into E E by two M into sorry M into tau, तो ये आया था। तो हमारी वी डी की वैल्यू क्या थी? वी डी की value E into E tau by two M, ये वैल्यू थी। तो हम वी डी की वैल्यू अगर ये रख देते हैं तो आप ये वी डी की वैल्यू रख देते हैं E into tau into electric field by two, M is the mass of electron. तो आपके पास current density in terms of charge density E square tau electric field by two M ये आ जाएगा। तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड को सेपरेट करते हुए ये जो टर्म आएगा इसको आप सेपरेट कर लेंगे और you will give the name, इसको सिग्मा से रिप्रेजेंट कर देंगे। ये एक कांस्टेंट है जिसको हम सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपके पास J equals to sigma E आ जाता है। तो J equals to sigma E आता है, इस टर्म को जो सिग्मा है इसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी। इसकी वैल्यू होती है charge density E square tau by two M, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी टर्म पे किस पे डिपेंड करेगी, चार्ज डेंसिटी पर। ये कांस्टेंट है आपका, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन भी कांस्टेंट है, और टाउ, टाउ यानी कि time between two successive collisions. तो जितना कम टाइम होगा दो कोलिजन के बीच में उतनी ही कम कंडक्टिविटी होगी, ज्यादा टाइम होगा तो ज्यादा उसको ड्रिफ्ट होगी।
तो आप देख सकते हैं conductivity depend on charge density and successive, या इसको कोलिजन टाइम भी बोलते हैं, into collision time. Other two are constants. इन दोनों फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा। And it is the property of material. तो चार्ज डेंसिटी मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, और ये टाउ, टाउ टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। और बच्चों आप ये याद कर सकते हैं, tau will be inversely proportional, not the direct relation but it will be inversely proportional. Like अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करें तो टाउ डिक्रीज हो जाता है। टेम्परेचर को इंक्रीज करने पर you can say direct relation नहीं है, if you increase the temperature then time between या कोलिजन टाइम will decrease, तो फास्टर मूवमेंट होगा और उनका जल्दी कोलिजन होगा। तो यहाँ पर एक हमारे पास रिलेशन आ जाता है J equals to sigma E, where sigma is the electrical conductivity and this is called Ohm's law. Ohm's law का रिलेशन इसको बोलते हैं। ओम्स लॉ का फिर एक मॉडिफाइड वर्जन भी होता है, पहले हम इसको देख लेते हैं। यहाँ पर ये कंडक्टिविटी होती है और one upon conductivity, this is the electrical conductivity, one upon conductivity rho यानी कि रेजिस्टिविटी डिफाइन करते हैं। You can say resistivity is defined as one upon reciprocal of conductivity. Conductivity के रेसिप्रोकल को ही हम रेजिस्टिविटी डिफाइन करते हैं। तो रेजिस्टिविटी क्या होगा, one upon sigma. Okay, now अब मॉडिफाइड ओम्स लॉ क्या होता है। मॉडिफाइड ओम्स लॉ में हम इलेक्ट्रिक फील्ड, अभी हमारे पास आया है J equals to sigma into E। Electric field को हम V by L ये रख सकते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन लेंथ, यानी कि L length का आप कोई भी पीस ऑफ कंडक्टर समझे, L length आपने ली, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस V होगा, तो V by L will be the electric field inside this conductor. Okay, sigma को हम ऐसे ही रखेंगे, सिग्मा रखेंगे, और J को हम क्या रख देंगे, I by A। तो ये आपका ओम्स लॉ का रिलेशन था, ये आपका ओम्स लॉ का रिलेशन। J को हम करंट डेंसिटी को I by A and current by area लिख सकते हैं, and this is the conductivity and electric field can be written as V by L, यानी कि potential difference at a distance L. L distance में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, V डिवाइड बाई लेंथ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होगी। V को अगर हम L H S, R H S में देख लेते हैं और ये L क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमारे पास आ जाता है L into sigma into A. One by sigma को हम क्या लिख सकते हैं, रो, यानी कि resistivity into length by area into I. और इस टर्म को resistivity into length by area को हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टेंस बोलते हैं। This is the resistivity into length into area. And you can say आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं कि resistance is proportional to resistivity, resistance is proportional to length, resistance is proportional to one by area. ये डिपेंड करेगा। तो रेजिस्टिविटी के प्रोपोर्शनल, लेंथ के प्रोपोर्शनल है और वन बाई एरिया के प्रोपोर्शनल है। यानी कि अगर रेजिस्टिविटी बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा, अगर लेंथ इंक्रीज करोगे यानी कि पीस ऑफ कंडक्टर की लेंथ इंक्रीज करोगे तो रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा, और एरिया इंक्रीज करने पर रेजिस्टेंस डिक्रीज होगा। It is inversely proportional to the area. Resistance का और इन टर्म्स का रिलेशन हम लेटर सब्सिक्वेंट सेक्शन में देखेंगे। तो one upon R, one upon R को हम कॉल करते हैं conductance. This is the resistance. Reciprocal of resistance is conductance. बच्चों ये याद रखना, conductance. Okay, and reciprocal of resistivity आप कंडक्टिविटी याद कर सकते हो, कंडक्टिव। ओके, तो अगर वन अपॉन कंडक्टिविटी करते हैं तो रेजिस्टिविटी आ जाएगा और वन अपॉन रेजिस्टिविटी करते हैं तो कंडक्टिविटी आ जाएगा। इसको भी याद रख सकते हो। ओके, बात आती है यूनिट्स की। तो रेजिस्टेंस की यूनिट एसआई यूनिट होती है ओम, ओ एच एम से, और इसका सिंबल होता है इस तरह कुछ, ये ओम का सिंबल होता है। और resistivity, resistivity into length by area हम रेजिस्टेंस डिफाइन करते हैं। ओके, आप रेजिस्टिविटी का ये रिलेशन देखेंगे, आप यहाँ से रेजिस्टिविटी को निकालेंगे, resistance into area, cross multiply करेंगे, resistance into area by length. तो रेजिस्टेंस की यूनिट है ओम और ये होगी मीटर स्क्वायर और ये होगी मीटर, तो मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगी, तो रेजिस्टिविटी की यूनिट आएगी ओम मीटर। तो हम पहले रेजिस्टेंस डिफाइन करते हैं, उसकी यूनिट डिफाइन करते हैं, उससे रेजिस्टिविटी की यूनिट डिफाइन करते हैं। And this is ohm metre is the unit of resistivity. जहाँ तक कंडक्टिविटी का सवाल है, that is one upon resistivity. One upon resistivity, इसकी यूनिट अगर हम निकालने जाएँ, रेजिस्टिविटी की यूनिट अभी हमने निकाली that is ohm metre, और यहाँ पर वन अपॉन ओम को मो करके बोलते हैं, हालाँकि इसका रेसिप्रोकल है, this is mho. One upon ohm को मो करके, एम एच ओ, मो करके बोलते हैं। तो आपके पास कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी की यूनिट आएगी मो इंटू मीटर इनवर्स, यानी कि मो बाई मीटर ये आ जाएगी, और इसको ये कंडक्टिविटी की यूनिट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, find the resistance if length is 50 centimetre, cross section area is 2 mm square and resistivity is given as 2.6 into ten to power minus ohm metre. तो हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे, resistance is resistivity length by area. Resistivity की वैल्यू हमें दी र-, दे रखी है, that is SI unit में 2.6 into ten to power minus eight ohm metre.
और जहाँ पर एल और ए का सवाल है, यहाँ पर इनको एसआई यूनिट में रखेंगे। लेंथ को हम 50 सेंटीमीटर को 0.5 मीटर लिखेंगे और एरिया को 2 इंटू मीटर मीटर स्क्वायर में चेंज करेंगे। 2 into ten power minus three minus three का होल स्क्वायर करेंगे, टेन पावर माइनस सिक्स मिल जाएगा। इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी six point five into ten power minus three ohm. ये आपकी रेजिस्टेंस की वैल्यू आ जाएगी। आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है, एक क्यूबॉइड है, क्यूबॉइड की कुछ ये फेस आपको ए दे रखा है, this face is a, और इसके नीचे वाला फेस बी दे रखा है, एंड ये फ्रंट वाला फेस सी है और इसके बैकवर्ड वाला face D, and left side वाला फेस ई है और राइट साइड वाला फेस एफ। तो हमें अब इसकी रेजिस्टेंस अक्रॉस ए बी निकालनी है, यानी कि करंट अगर ए से बी या बी से ए जाए तो इस फेस में रेजिस्टेंस क्या होगा। तो हम बोलते हैं resistance, resistance across A B अगर हम देखेंगे तो हम बोलते हैं resistance equals to resistivity length upon area, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। रेजिस्टिविटी रो यूज करेंगे, रो। अब यहाँ से यहाँ की ए से बी की लेंथ, लेंथ कितनी होगी, आपको डायमेंशन दे रखी है, ये डायमेंशन ए है, ये डायमेंशन बी है और ये डायमेंशन सी है। तो इसके लिए आप करंट अगर इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, यानी कि बॉटम से अप की तरफ जा रहा है, तो आप ये देखेंगे डिस्टेंस कितना होगा, सी होगा। तो रेजिस्टिविटी इंटू लेंथ कितना हो जाएगा, सी हो जाएगा। और क्रॉस सेक्शन एरिया यानी कि टॉप सरफेस का क्रॉस सेक्शन एरिया आएगा। टॉप सेक्शन का क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होगा, this dimension is V, this is A, तो cross section area will be A into B. तो finally you will get resistance across A B, A B के अक्रॉस रेजिस्टेंस होगा वो rho C upon A B, ये होगा। सिमिलरली आप बात करेंगे रेजिस्टेंस अक्रॉस सी डी की। सी कौन सा है, सी फ्रंट वाला है और बैकवर्ड वाला डी है। तो करंट अगर इस डायरेक्शन में जाएगा तो इसके लिए लेंथ कौन सी होगी, बी होगी। तो यहाँ पर आपका आएगा resistivity into length by area, resistivity will be rho और लेंथ, करंट जिस लेंथ में फ्लो होगा वो होगा बी, तो you will use B. Cross section area, तो अब देखिए इस फेस के क्रॉस सेक्शन इस फेस के परपेंडिकुलर जा रहा है, तो ये आपका परपेंडिकुलर एरिया क्या होगा, this dimension is C and this dimension is A, so this will be A into C, तो ये आपका होगा। दूसरा रेजिस्टेंस अक्रॉस ई एफ की अगर बात करें तो this will be resistance length upon area, ये हो गया रेजिस्टेंस। और लेंथ की अगर बात करें, ई और एफ के अक्रॉस अगर हम लेंथ की बात करें तो यहाँ पर आप देखो ई से एफ की तरफ करंट जाएगा तो ये आपका लेंथ होगा ए और क्रॉस सेक्शन एरिया ये होगा, इस क्रॉस सेक्शन एरिया। तो आप लेंथ की जगह आप ए रखेंगे क्रॉस सेक्शन एरिया, इस क्रॉस सेक्शन एरिया को दे सकते हो, this dimension is B and this dimension is C, so आपका बी इंटू सी, ये आपका रेजिस्टेंस मिल जाएगा। सो सेम मटेरियल में डिफरेंट डिफरेंट फेसेस के थ्रू डिफरेंट डिफरेंट रेजिस्टेंस मिलता है depending on the direction in which the current is flowing. So तो आपका डायरेक्शन पे डिपेंड करेगा कि पर्टिकुलर मटेरियल का क्या आपका रेजिस्टेंस होगा। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन एक दे रखा है, क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है one end of the aluminium wire whose diameter is 2.5 mm is welded to a one end of a copper wire whose diameter is 2.0 mm. This composite wire carries a steady current of 6.25 ampere. The current densities in aluminium and copper will be. यानी कि आपको यहाँ पर दो पीस दे रखे हैं, वन इज एल्यूमिनियम, आप ऐसे बोल सकते हैं this is aluminium and another is copper. Okay, so you can see aluminium का डायमीटर ज्यादा है और कॉपर का डायमीटर थोड़ा सा कम है, तो aluminium wire is little more. Okay, तो आप ये देख सकते हैं। सो करंट फ्लो एल्यूमिनियम के थ्रू होगा, this is let's say aluminium and this is copper, same current will flow through copper. तो आप देख सकते हैं एल्यूमिनियम का क्रॉस सेक्शन एरिया ज्यादा है, तो यहाँ पर सेम करंट दोनों में फ्लो होगा कि जो करंट यहाँ से आएगा वही चार्ज यहाँ से फ्लो होके जाएगा, तो करंट की वैल्यू दोनों में सेम होगी। ओके, सो हमें करंट डेंसिटी, वैसे आपको करंट दिया हुआ है, current is 6.2 ampere, current density is in aluminium, तो करंट डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, आई अपॉन ए। तो एल्यूमिनियम के लिए बात करें तो that will be I into diameter दिया हुआ है, तो this is the wire, aluminium wire है, तो आपका एरिया कितना होगा, area will be pi d square by four, so this will be pi, D की वैल्यू आपको दे रखी है 2.5 into ten to power minus three metre, इसका whole square upon four, so you will get 6.25 ampere, 4 को यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे upon pi into 2.5 into ten पर minus six metre square. So aluminium में अप्रॉक्स आपकी करंट डेंसिटी आने वाली है, this is J in aluminium, current density in aluminium will be approx 1.2, sorry, 127 ampere, इसको सेंटीमीटर स्क्वायर में हम निकाल सकते हैं। इसको सेंटीमीटर स्क्वायर में करेंगे तो ये आ जाएगा, और मीटर स्क्वायर में करेंगे तो it will be 1.27 into ten power minus four metre square, ampere per metre square. So it will be 127 into ten power four ampere per metre square. ये होगी। कॉपर की बात करें, कॉपर की करंट डेंसिटी की बात करें तो this will be I over area, यानी कि पाई डी की वैल्यू क्या है two into ten power minus three metre square, ten power minus three इसका होल स्क्वायर करेंगे, यानी कि आपको डायमीटर यहाँ पर दिया हुआ है, you can say this is area. Area की वैल्यू आप निकालेंगे that is pi D square by four. अब डायमीटर ऑफ कॉपर कितना दिया हुआ है आपको 2.0 एम एम, इसको आप लिख सकते हो two into ten power minus three metre. So आप यू विल फाइंड आई की वैल्यू है 2.6.25 एम्पियर, ओके, पाई डी की वैल्यू आप लिखेंगे two into ten power minus three whole square, ये हो जाएगा बाई फोर। इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो ultimately you will get J in copper will be approximately 200 into ten power four ampere per metre square. इसकी वैल्यू कॉपर के अप्रॉक्स ही आएगी। तो आप देख सकते हैं कि कॉपर की डेंसिटी ज्यादा आ रही है क्योंकि इसका क्रॉस सेक्शन एरिया रिड्यूस हो गया है, same current is flowing. Aluminium की करंट डेंसिटी कम आ रही है as compare to the copper. Next question में हमें यहाँ पर करंट दे रखा है 5 एम्पियर, एरिया क्रॉस सेक्शन दे रखा है, डेंसिटी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यानी कि charge density per unit volume आपको दी हुई है 5 इंटू टेन पावर ट्वेंटी सिक्स और आपसे ड्रिफ्ट velocity पूछी गई। तो आप ड्रिफ्ट velocity का फॉर्मूला यूज करेंगे। Drift velocity you can say I equals to N E A into V D, यानी कि drift drift velocity can be given as I charge density into E over cross section area. I की वैल्यू आपको 5 एम्पियर दी हुई है, charge density is 5 into ten to power twenty six, E की वैल्यू 1.6 into ten to power minus nineteen और क्रॉस सेक्शन एरिया आपको मीटर स्क्वायर में दे रखा है 4 into ten power minus six metre. इस तरह से आप वी डी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे and you will get value 1.56 into ten power minus two metre per second. तो ये every value is in SI unit, तो आपको ड्रिफ्ट velocity की वैल्यू भी एसआई यूनिट में मिल जाएगी।